कुटकी में मकान के छत पर खेल रहे छह वर्ष के बालक को दिन में विद्युत प्रवाह का संचार होने पर करंट लगने से मौत हो गई। कल शनिवार 30 अक्टूबर को हिंगनघाट तालुका के कुटकी के छह वर्षीय बालक सोहम विष्णु सहारे हमेशा की तरह अपने मकान की छत पर खेल रहा था। अचानक खेलते खेलते वो मकान की टिन की छत पर गया। दुर्भाग्य से उसी समय टिन में विद्युत प्रवाह का संचार होने से करंट लगकर उसकी मौत हो गई। घटना की जानकारी मिलते ही गांव में शोक किया गया। शनिवार को सोहम सहारे के माता-पिता हमेशा की तरह रोज मजदूरी करने खेत में गए थे। सोहम ही अपने घर के छत पर खेल रहा था। उनके एक मकान का कमरा टिन का था। वो खेलते खेलते टीन पर पहुंचा। उसी समय टिन में विद्युत प्रवाह का संचार होने से उसे करंट लगा। उसे गंभीर जख्मी हालत में उपचार के लिए हिंगनघाट उप जिला रुग्णालय दाखिल किया गया, लेकिन उपचार पूर्व ही डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। सोहम के माता-पिता खेत मजदूर है और सोहम को दो बड़ी बहनें हैं। उन्हें ये अकेला लड़का था। उसके इस अप्रत्याशित मृत्यु से गांव में शोक व्यक्त किया जा रहा है। घटना की नोंद वडनेर पुलिस ने करके आगे की जांच की जा रही है। BCN News के लिए हिंगनघाट से रवि येनोरकर की रिपोर्ट।